स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो science Thursday में। आज हम लोग बात करेंगे बेयरिंग्स के बारे में, तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए कि समस्या क्या है कि जो हम लोग को बेयरिंग का इस्तेमाल करने की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पे समझना बहुत ज़रूरी है कि आप कोई भी सामान बनाए जिसमें मूविंग पार्ट्स है, उसका सबसे बड़ा दुश्मन होगा फ्रिक्शन। और फ्रिक्शन किसी भी चीज़ को तबाह कर सकता है, चाहे वो डायमंड ही क्यों ना हो। ये समझना बेहद ज़रूरी है। और फ्रिक्शन के साथ सबसे बड़ा समस्या ये होता है कि इसमें एक फीडबैक लूप की कैपेबिलिटी होती है। यानी कि मान लीजिए आपने कोई रॉड बनाया, वो रॉड एक बड़े मतलब होल के अंदर है और आपका आराम से रॉड स्पिन कर रहा है, आप उसमें ग्रीसिंग कर दिए हैं या ऑयल डाल के लुब्रिकेट किया, ठीक है, सब चीज़ सही है, लेकिन बात है कि थोड़ा सा तो फ्रिक्शन होगा ही, ज़ीरो तो आप कर नहीं सकते, कम कर सकते, ज़ीरो नहीं कर सकते। तो उससे वो फ्रिक्शन से करिए, समझिए मेटल का टेम्परेचर बढ़ने लगेगा, मेटल का टेम्परेचर बढ़ने से मेटल एक्सपैंड करेगा, अब फ्रिक्शन का वैल्यू बढ़ जाएगा, इस कारण से और एनर्जी बर्बाद होने लगी और हीटिंग वैल्यू और बड़ी हो जाएगी। अब इससे मेटल और एक्सपेंड करेगा और आपका ऑलमोस्ट सीज कर सकता है वो मटेरियल। इसीलिए समझिए कि फ्रिक्शन खुद को ही खुद से बढ़ा सकता है। तो ये फीडबैक लूप बहुत खतरनाक होता है, अच्छे से अच्छे मशीन बर्बाद हो जाते हैं अगर फीडबैक लूप में चला जाता है, चाहे वो डैम का ही कोई टर्बाइन ही क्यों ना हो। अगर गलत जगह पर फ्रिक्शन आने लगा वो सीधे सुहा कर देगा हर चीज़ को। और इसका ये समझिए कि डिस्ट्रक्शन के मामले में सबसे भारी केस यही कहा जाता है डैम्स के मामले में। डैम्स में जो बेयरिंग्स लगाए जाते हैं वो डायनामिकली बैलेंस करना पड़ता है, क्योंकि अगर नहीं किए तो ये इतना ज़्यादा वाइब्रेशंस क्रिएट करेगा कि डैम तोड़ देगा। और ये हो चुका है। ये समझिए कि ये सब में आप कई सौ टन का मास स्पिन कर रहे हैं, वो अगर वाइब्रेट करने लगा तो दुनिया का सबसे पावरफुल वाइब्रेटर बन जाएगा, और उतना पावर के सामने कोई सीमेंट, कंक्रीट, स्टील, मेटल कुछ नहीं टिकने वाला, सीधे स्वाहा हो जाएगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। और ये एक सबसे बड़ा फजीयत वाला बात ये होता है कि ये लाइफ लॉन्ग बैटल है, यानी कि आपने मशीन आज बनाई, आज उसमें आपने लुब्रिकेशन किया, तो ऐसा नहीं कि हो गया, आप लगे रहो उसके पीछे। यही मेंटेनेंस जब लोग कोई बोलता है, जैसे विंड टर्बाइन है, मेंटेनेंस करना, क्या कर रहे हैं वो लोग, मतलब उनका टोटल एंड गेम क्या है, घूम फिर के उनको फ्रिक्शन घटाना है हर चीज़ में, हर चीज़ में फ्रिक्शन बढ़ गया फिर से घटाओ, हर चीज़ में वही आपको बार बार हर कुछ समय पे करना पड़ेगा। और मेंटेनेंस तो यही समझ लीजिए। और इसकी एक स्टडी होती है, बेयरिंग के अंदर एक्चुअली हो क्या रहा है उसको पढ़ने के लिए जनरली कहा जाता है कॉन्टैक्ट मैकेनिक्स में जो लोग पढ़ाई करते हैं वही लोग आपको अच्छे से बता सकते हैं बेयरिंग का काम कैसे हो रहा है, क्योंकि बेयरिंग का मतलब टेक्निकल काम होता है आ, कम से कम एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट रखो। जैसे कि कोई भी चीज़ है उसमें कॉन्टैक्ट एरिया जितना रहेगा उतना फ्रिक्शन ज़्यादा होगा। इसीलिए रेलवे व्हील्स को इतना हार्ड बनाया जाता है ताकि कॉन्टैक्ट एरिया एकदम छोटा हो। मतलब आप समझिए नॉर्मल रेलवे ट्रेन का देखेंगे तो उसमें कॉन्टैक्ट एरिया जो मतलब जहाँ पे एक्चुअल कॉन्टैक्ट हो रहा है स्टील ऑन स्टील, वो बहुत छोटा होता है। जनरली समझिए सिक्के का मतलब एक रुपये का सिक्का जितना एरिया वो कवर करता है, तो वो कॉन्टैक्ट बहुत हार्ड सरफेस पर बहुत हार्ड पे हो रहा है, तो उसकी स्टडी कॉन्टैक्ट मैकेनिक्स के अंदर आती है।
तो अब बात करते हैं कोर क्या होता है, मतलब आपका बेयरिंग का कोर क्या होता है। तो यहाँ पे समझिए, इस मामले में बेयरिंग थोड़ा सिंपल डिवाइस है क्योंकि इसमें सिर्फ चार मेन चीज़ होता है। पहला चीज़ होता है इनर रिंग, जो आपका स्पिन करेगा। आप इनर रिंग लेते हैं, वो वो जो भी आप शाफ्ट ये सब लगता है जनरली आपका शिपिंग कंटेनर्स में, जहाँ बड़े बड़े टर्बाइंस इस्तेमाल किए जाते हैं प्रोपेलर के केस में। तो इनर रिंग हो गया, उसमें ग्रूव रहता है एक साइड में जिसमें रोलर या ball bearings वो सब सपोर्ट कर सकें। फिर उसके बाद होता है Rolling Elements, ये आपका बॉल हो सकता है या सिलेंडर हो सकता है। और इसे जनरली चूँकि बॉल अगर आप कहीं रख देते हैं, आप उसको ठूंस तो रहे नहीं हो कि उसके बीच का गैप मेंटेन रहे, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो वो जाम कर हो जाएगा एक दूसरे, तभी वो गैप मेंटेन कर पाएगा। तो वैसे ना हो कि सीज अप ना हो, तो एक रिटेनर इस्तेमाल किया जाता है जिसे हम लोग केज भी कहते हैं। इसका काम होता है कि बॉल को फ्रीडम दे, फ्रीडम ऑफ मूवमेंट दे, लेकिन स्पेसिंग वो मेंटेन कर सके। जैसे कि मान लीजिए आपका आठ बॉल है तो उसके बीच में जैसे मान लीजिए दो मिलीमीटर का जगह होना चाहिए या पाँच मिलीमीटर का जगह होना चाहिए, तो वो काम केज करेगा। बिना इसके, इस केसेस में भी आप देख सकते हैं जो ब्लैक ब्लैक हिस्सा आपको दिख रहा है वो केज का काम होता है। अगर केज नहीं है तो वो सब मतलब एक दूसरे से भिड़ सकते हैं, तो इसीलिए केज होना बहुत ज़रूरी है। Rolling Elements में हमेशा केज लगाया जाता है। अब फिर आप इसमें लुब्रिकेशन डालेंगे और जनरली हाई एंड इक्विपमेंट में आपको सील लगाना होता है। ये जो आप काला पट्टी जैसा देख रहे हैं ये सील होता है। और लुब्रिकेशन के केस में आप कभी-कभी ऑयल इस्तेमाल किया जा सकता है, कभी-कभी पाउडर इस्तेमाल किया जाता है, कभी-कभी मतलब ग्रीस इस्तेमाल करता है, डिपेंड करता है किस तरह का एप्लीकेशन है क्या है। और अगर लुब्रिकेशन और सील ना रहे तो आपका बेयरिंग सीधे स्वाहा हो जाएगा, ये समझना बहुत ज़रूरी है। और इसके बाद ये फाइनल चीज़ होता है आउटर रिंग, जो मतलब आपका मेन स्टैटिक बॉडी से कनेक्ट करेगा। आपका इनर मूविंग बॉडी है, रोटर है, और सेटर उसी को कहा जाएगा आउटर का, जो कि आपका मेन शिप हल से जुड़ा हो इस केस में, या तो किसी और केसेस में आपका गाड़ी का चैसी से जुड़ा हो। तो यही है कोर। सिर्फ चार चीज़ होता है, इनर जो घूमता है, दूसरा उसका Rolling Elements जिसको केज का इस्तेमाल करके सेपरेट रखा जाता है, और लुब्रिकेशन और सील दिया जाता है ताकि बाहर से कोई धूल गर्दा ना चले। और चूँकि ये सब सरफेस इतना हार्ड है कि थोड़ा सा भी धूल मिट्टी गया, वो धूल मिट्टी चकनाचूर हो जाएगा, चकनाचूर होकर पाउडर बनेगा, पाउडर बन के उसमें गंक बन जाएगा, गंक बन के वो सीज कर देगा, मतलब आपका बेयरिंग धूल गर्दा से सीधे बर्बाद हो जाता है। इसीलिए उसको सील करना बहुत ज़रूरी होता है। और आउटर रिंग आपका अटैच होता है हर चीज़ से। अब बात करते हैं Rolling Elements के बारे में, यानी जो चीज़ एक्चुअली आपको हेल्प कर रहा है। तो उसमें हम लोग ball bearing इस्तेमाल करते हैं जनरली केसेस में। तो ball bearings इस्तेमाल करने का हिसाब यह है कि आप कभी भी मेटल ऑन मेटल स्लाइड नहीं करना चाहते। आपका मेटल ए है, मेटल बी कभी भी ऐसा नहीं जाना चाहिए। आप हमेशा चाहते हैं कि वो टिप टिप टोक करके, मतलब छुआ आगे बढ़ गया, छुआ आगे बढ़ गया, छुआ आगे बढ़ गया। तो ये अचीव करने के लिए हम लोग जनरली बॉल इस्तेमाल करते हैं। क्यों? क्योंकि बॉल अगर आपका बहुत हार्ड है तो हमेशा देखेंगे बॉल कभी भी आप टच करेंगे किसी चीज़ को तो वो सिर्फ एक पॉइंट पर टच कर रहा है। और जो लोग हाई लेवल मेट्रोलॉजी पे काम करते हैं, यानी कि बहुत प्रिसाइज मेजरमेंट में, हमेशा उनको मतलब पॉइंट नापने के लिए जनरली बॉल दे दिया जाता है, भैया बॉल बॉल से टच करो, क्योंकि बॉल का अगर आपका स्फेरिसिटी बहुत अच्छा है तो वो सिर्फ एक पॉइंट पे टच कर सकता है। तो यही बॉल का वही काम होता है कि एक पॉइंट पे टच करो, दोनों का मतलब इनर का और आउटर का, दोनों को एक पॉइंट पे टच करो।
तो इससे ये होता है कि जो भी आप बेयरिंग बना रहे हैं, जो भी काम होगा, उसमें हर समय सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट कॉन्टैक्ट हो रहा है, ना कि एक पैच। कभी आप कभी भी आप ऐसा नहीं चाहेंगे कि पैच हो जो कनेक्ट हो रहा। इसलिए आप रेलवे व्हील में भी देखते होंगे कि एकदम सिर्फ एक पॉइंट है जो उसके ऊपर रोल हो रहा है, कभी भी स्लाइडिंग नहीं होना चाहिए। और जैसे ही रेल व्हील डैमेज होता है, स्लाइड करने लगता है, सीधे रेल खराब हो जाता है और पूरा का पूरा ट्रेन खराब हो सकता है उस चक्कर में। तो ये समझना ball bearing का काम होता है। तो सब चीज़ बढ़िया है, कॉन्टैक्ट पॉइंट जो है पॉइंट है, पॉइंट है यानी मतलब अगर सब चीज़ परफेक्ट है एकदम आइडियली आप कंप्यूटर में सिमुलेट कर रहे हैं तो पॉइंट आएगा, यानी ऑलमोस्ट जीरो डायमेंशन पहुंच जाएगा। लेकिन रियल लाइफ में ये काम करता है, ऑब्वियसली हर जगह यूज़ करता है। साइड इफेक्ट ये होता है कि ये Load Bearing ज़्यादा नहीं करता, क्योंकि अगर आप बेयरिंग बनाते हैं जो कई सौ मतलब मतलब समझिए किलोग्राम से लेकर कई टन तक का वजन ले सके, वो धंस जाएगा। कोई भी मेटल उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है कि हाँ उसके एक पॉइंट पे आप आ, मतलब कई टन डाल दीजिए वो संभाल सके। तो उसी के लिए इसका लोड कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए एक नई technology हमने इस्तेमाल करते हैं, जिसे कहते हैं roller bearing. नहीं मतलब ऐसा नहीं है कि आज बनाया गया, बहुत पहले से था, लेकिन जनरली जहाँ पे भी हैवी वेट है वहाँ आपको रोलर इस्तेमाल किया जाएगा। और रोलर में ये होता है कि ये सिलेंड्रिकल होता है, तो इसका कॉन्टैक्ट पॉइंट एक लाइन होता है। ये अभी भी स्लाइड नहीं कर रहा, अभी भी ये ऐसे घिसेगा नहीं ये, लेकिन एक पिन पॉइंट जैसा हो जाता है। तो इसकी लोड कैरिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि आपका बेयरिंग समझिए कुछ किलोग्राम संभाल सकता है तो ये कुछ टन तक संभाल सकता है। तो यही समझिए कि एक का कॉन्टैक्ट पॉइंट ही कहाँ पे वो मेटल से टच हो रहा है, बेयरिंग के अंदर में वो पॉइंट टू पॉइंट होता है, और दूसरे केस में लाइन टू लाइन होता है। लाइन टू लाइन आप सीधा समझते हैं, पॉइंट से ज़्यादा सरफेस एरिया एक लाइन में होता है, तो लाइन वाले सिस्टम में जनरली हैवी लोड ट्रांसफर किया जा सकता है। इसीलिए आप ट्रक का कभी एक्सल देखेंगे हमेशा आप उसमें बम बम आपको roller bearings उसमें मिलने वाले हैं। तो ये दो मेन प्रिंसिपल होता है, रोलर होगा या बॉल होगा। अब फिर समझिए लोड वो कैसे हैंडल कर रहा है उसके बेसिस पे बहुत सारे सब टाइप्स होते हैं। तो सबसे पहला होता है रे, रेडियल बेयरिंग, जो आपका फिजिट स्पिनर सब में होता है, या मतलब 99% केस में नॉर्मल बेयरिंग्स roller bearings ही होते हैं जो स्पिन करता है नॉर्मल, आप खरीद सकते हैं मार्केट में। फिर होता है एंगुलर कॉन्टैक्ट, ये जनरली इस्तेमाल किया जाता है जहाँ पे आपको मोशन जो है कई डायरेक्शन में हो सकता है। जैसे कि आपका roller bearing है, आप ऐसे स्पिन कर रहे हो बम बम, कोई टेंशन नहीं, लेकिन क्या होगा अगर आप ऐसे ऐसे करने, मतलब आपका आगे पीछे रहा है, जैसे कि आप ट्रक का एक्सल बना रहे हैं, मतलब टेक्निकली सिर्फ उसमें ग्रेविटी का लोड है, लेकिन क्या होगा अगर गाड़ी टर्न कर रहे हैं, जो कि रोड है, रोड में टर्न्स होते हैं, आप टर्न मार रहे हैं, आपका उसमें सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण वो लिटरली बाहर निकल रहा है या अंदर आ रहा है, तो आपका बेयरिंग के समझिए मतलब उसको बनाया गया एक एक्सिस पर काम करने वो नहीं कर पाएगा। तो किया क्या जाता है, एंगुलर बेयरिंग इस्तेमाल की जाती है। तो एंगुलर बेयरिंग का काम होता है कि वो मतलब थोड़ा टिल्टेड रहता है, तो ये जनरली कभी अकेले नहीं इस्तेमाल होता, क्योंकि टिल्टेड होने का मतलब एक डायरेक्शन वो संभाल लेगा। कि मान लीजिए आपका कोई एंगुलर बेयरिंग आप इस्तेमाल करते हैं कि कोई शाफ्ट है ऊपर से नीचे के डायरेक्शन में जा रहा है और वेट मतलब ऊपर से नीचे के डायरेक्शन में जा रहा है तो संभाल लेगा, और अगर थोड़ा सा भी स्लाइड हुआ मैनेज कर लेगा। लेकिन अगर आप इसको पुशअप किए वो सीधे खुल जाएगा, क्योंकि ये सील नहीं होता, मतलब ये लिटरली आप इसको हाथ से खोल सकते हैं। ये जैसे ball bearings होते हैं ये आपको पता है कि अपना वेट संभाल सकते हैं, ये नहीं संभाल सकते, ये लिटरली आप अलग अलग कर सकते हैं।
ये पूरी तरह से अलग होता है। तो इसको जैसे अगर किसी ट्रक में इस्तेमाल करते हैं तो दो अपोजिट इस्तेमाल किया जाए, मतलब एक कॉन्वेव रहेगा, अ, मतलब दोनों कॉन्केव ही रहता है, लेकिन आप अरेंज ऐसा करते हो, एक बाहर की तरफ देख रहा है, एक अंदर की तरफ है, तब आपका वो लॉक हो जाता है। तो ये, इसका सबसे बड़ा फायदा होता है कि हाई लोड भी बर्दाश्त कर सकता है और मिस अलाइनमेंट भी हैंडल कर पाता है। तो जैसे आपका ट्रक के केसेस में ये सबसे ज़रूरी होता है। और आप जैसे लेथ मशीन के बारे में बात करें, वहाँ पे भी आपको यही देखने को मिलेगा कि दो ठो रहेगा जो मतलब समझिए अपोजिट टू ईच अदर चल रहा है, ताकि वो मतलब आपका, अ, ये रोटेशनल आपको पूरा फ्रीडम मिल जाए और दाएं बाएं थोड़ा लैटरल इंस्टेबिलिटी मैनेज कर ली जाए। फिर होता है Thrust bearing. Thrust bearing होता है कि जहाँ आप ग्रेविटी के डायरेक्शन में फाइट कर रहे हो, मतलब आपका ऐसे कुछ रोटेट कर रहा है एक दूसरे के ऊपर, तब आप Thrust bearing इस्तेमाल करेंगे। Thrust bearing का काम होता है बम बम वजन को संभाल सकना। जैसे सबसे भयानक Thrust bearing इस्तेमाल होता है आपका, समझिए बैटलशिप, जो आजकल तो इस्तेमाल नहीं होता है, लेकिन बैटलशिप जब पहले बनता था तो उसमें जो गन टरेट्स होते थे तो उसको शिप बॉडी से, अ, ऐसे फ्लोट करके करने पर सबसे हाई टन, मतलब कई मैक्सिमम 2000 टन का, अ, मूविंग मास संभालते हैं। क्रेन्स के केस में देख सकते हैं कि, अ, आपका ऐसे ये Thrust bearing चाहिए था तो उसको मैनेज कर सके। Thrust bearing समझ लीजिए एक्सियल ना होके, अ, लैटरल होता है, मतलब दो, अ, सरफेस को ऐसे ऐसे आपको मूव करने देता है, और नॉर्मल का काम होता है ऐसे करके परपेंडिकुलर करके, तो Thrust bearing उसको कहते हैं। फिर होता है स्लाइडिंग बेयरिंग, जो मतलब आपका थ्री डी प्रिंटर आप लोग से जितने लोग के पास होगा उनको तो पता ही होगा, अ, और इसमें भी यही मेन लॉजिक वही है कि आप पॉइंट टू पॉइंट कॉन्टैक्ट कर रहे हैं कभी भी, और स्लाइडिंग से बचना है आपको, मेन बस यही करना है। बेयरिंग का काम सिर्फ यही है, स्लाइड मत करने दो। कितना भी आपका अच्छा मेटल हो, कितना भी आपका, अ, पॉलिश हो, सब चीज़ सही हो, अगर स्लाइड किया खत्म हो जाएगा। मेन आपको वही उसी चीज़ से बचाना है। तो सारे बेयरिंग की technology सिर्फ इसी चीज़ के लिए है, स्लाइड मत करने दो, पॉइंट टू पॉइंट मूव करो, स्लाइड ना करो। और जितने भी हम लोग डिज़ाइन हो, चाहे वो रेडिकल हो, चाहे वो, अ, एंगुलर हो, चाहे वो Thrust bearing हो, चाहे वो स्लाइडिंग हो, ये सारे उ-, उस चीज़ को अचीव करते हैं मैक्सिमम सिनेरियो पे। यानी कि आपको नॉर्मल साइकिल के बारे में बात कर रहे हैं भैया, नॉ-, नॉर्मल रेडियल बेयरिंग आराम से संभाल सकता है। और कुछ कुछ केसेस में जैसे हाई एंड साइकिल के बारे में बात करें तो उसमें ये हो सकता है डीप ग्रूव वाला हो सकता है, ताकि थोड़ा ज़्यादा लुचपुच बर्दाश्त कर सके। लेकिन आप हाई टनेज के बारे में बात कर रहे हैं तो ऑब्वियसली लोग आपको सीधे बोले भैया एंगुलर ले लो, दो ठो लेना पड़ेगा ऑब्वियसली, ताकि एक दूसरे को लॉक कर सके। फिर आपका कुछ भारी भरकम वजन एक दूसरे से पैरेलल चल रहा हो तो ऑब्वियसली आपको Thrust bearing चाहिए होगी। फिर आपका शिफ्ट, अ, मतलब आपका लीनियर बेयरिंग्स हो जाता है। पूरा थ्री डी इंडस्ट्री, पूरा सी एन सी इंडस्ट्री, यानी कि जहाँ पे भी कंप्यूटर न्यूमेरिक कंट्रोल होता है वो सीधे सीधे स्लाइडिंग बेयरिंग्स पे चलता है। तो ये भी वही होता है कि बिना इसके तो दुनिया ही नहीं चलनी है, ये समझ लीजिए। और ट्रेन का भी बेयरिंग आप देखेंगे तो वो आपको यही मिलने वाला है, अ, मतलब roller bearing मिलेगा और कुछ कुछ केसेस में एंगुलर कॉन्टैक्ट के रहेगा, एक बाहर की तरफ देखता रहेगा, एक अंदर की तरफ रहेगा, दोनों एक दूसरे को लॉक कर देता है। तो ये हुआ मेन टाइप्स, और कई सारे टाइप हैं, कई सारे मिक्सचर भी होते हैं, लेकिन मेन लॉजिक यही रहता है।
अब बात करते हैं इसमें हम लोग भविष्य में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो हिसाब ये समझिए कि बेयरिंग में दो तीन चीज़ आप सबसे पहले सुधार सकते हैं। पहले उसकी ज्योमेट्री सुधारिए। ज्योमेट्री बहुत मेहनत किया जा रहा है कि ऑब्वियसली बात यह है कि अगर ज्योमेट्री आप सुधार सके, अच्छा बेयरिंग बना सकते हो तो हर कोई करता क्यों नहीं। बात है कर ज़रूर सकते हैं, लेकिन दाम बहुत बढ़ जाएगा आपका। बेयरिंग को एकदम प्रिसाइसली ग्राउंड करना, प्रिसाइसली उसमें ट्यूनिंग करना, वो जितने मशीन्स होंगे उसका दाम बढ़ते चला जाता है। तो मतलब समझिए बेयरिंग आपको पाँच सौ रुपये में भी मिलेगा, पाँच हज़ार रुपये में मिलेगा, सेम साइज़ का बेयरिंग। जैसे एग्जाम्पल कहिए आपके जेट मोटर में लगाने वाला बेयरिंग जो होता है उसको मतलब कहिए हर पाँच से दस साल में अगर अच्छा बेयरिंग नहीं रहा या थोड़ा सा वाइब्रेशन हो गया तो परेशान कर देगा, आपको बदलना ही पड़ जाएगा। तो वो सब केसेस में आपको आराम से मिल सकता है जो एक बेयरिंग ही होगा जिसका दाम होगा आपका मोटर जितना। क्यों? क्योंकि मतलब आप खोल के देखेंगे तो भी आपको एग्जैक्टली, लेकिन आपको उसको अगर हाई लेवल इक्विपमेंट का इस्तेमाल करके आप उसको मेजर करेंगे तब दिखेगा कि हाँ इसकी एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा होती है। यानी कि जो स्फीयर है वो ऑलमोस्ट परफेक्ट स्फीयर है, जो ग्रूव काटे गए हैं वो एकदम प्रिसाइज, उसमें कोई बर नहीं है, उसमें कोई भी मतलब इनपरफेक्शन नहीं है। तो मेन उसी कारण से ज्योमेट्री का इस्तेमाल करके आप आराम से बेयरिंग को अच्छा कर सकते हैं। तो इसीलिए अगर नासा कोई सैटेलाइट में बेयरिंग इस्तेमाल कर रहा है उसमें वही मटीरियल इस्तेमाल हो सकता है जो आपके रोलर ब्लेड में इस्तेमाल हो रहा है, जो आपका फिजिट स्पिनर में इस्तेमाल हो रहा है, सिरामिक बेयरिंग। बस अंतर होगा कि उसका कैलिब्रेशन यानी कितना प्रिसाइज है वो ज़्यादा हाई रहता है। तो सबसे पहला वही होता है कि आप बेयरिंग को आ, मतलब जितना प्रिसाइसली बनाएंगे उसकी आ, मतलब समझिए परफॉर्मेंस बढ़ते जाती है। फिर ये समझिए कि हम लोग का मेन गेम है कि आपका मतलब अगर आप रोलर को सिंपल मतलब नॉर्मल बेयरिंग लें उसमें सबसे ज़्यादा फ्रिक्शन आता कहाँ से, सिर्फ बेयरिंग के बारे में अगर बात करें, उस लोड के बारे में नहीं बात कर रहा हूँ, सिर्फ बेयरिंग के बारे में, ग्रीस से आता है। तो ग्रीस हम लोग हटा क्यों नहीं देते? बातें हटा सकते हैं, लेकिन अगर लोड लोड पे कोई भी इक्विपमेंट है और उसमें ग्रीस नहीं है, सीधे स्वाहा हो जाएगा, वो सीधे सीधे डैमेज हो जाएगा। तो हम लोग को चाहिए ही ग्रीस, ऑप्शनल नहीं है, कंपलसरी है। तो अगर लो लोड सिचुएशन के बारे में बात करते हैं तब आप ऐसा सिरामिक बेयरिंग आपको कहीं जगह मिलने जाएगा जो मतलब समझिए सारा कंपोनेंट सिरामिक से बनाया गया है और ये बहुत अच्छा, मतलब मैंने नीचे एक बंदा का दिया जो फिजिट स्पिनर में मतलब ये तीनों बेयरिंग को बदल बदल के दिखाते हैं कितना अंतर पड़ता है। मतलब सबसे ख़राब परफॉर्मेंस आएगा आपका मेटल वाले का, फिर आएगा जो दोनों मतलब इनर और आउटर रिंग जो है मेटल ही है, लेकिन बॉल्स को ये कर दिया गया है, क्या बोलते हैं, स्टील की जगह पे सिरामिक इस्तेमाल किया है। सिरामिक इसलिए क्योंकि सिरामिक स्टील से ज़्यादा हार्ड होता है, ब्रिटल भी होता है, साइड इफेक्ट होता है उसका, ब्रिटल होता है। तो अगर वाइब्रेट वाइब्रेट आपका इंस्ट्रूमेंट कर रहा है तो लोग कभी सिरामिक इस्तेमाल करना नहीं कहेंगे, क्योंकि अगर वैसे केस में सिरामिक चकनाचूर हो जाएगा और बर्बाद हो जाएंगे आप। तो वही है, तो कोशिश ये की जा रही है कि हम लोग जितना हो सके ड्राई बेयरिंग की तरफ जा सकें जिसमें कुछ ना हो, मतलब इसमें धूल मतलब सील के सिवा और कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़े। और जो मैंने अभी वीडियो बनाया था टेन थाउजेंड ईयर क्लॉक के बारे में, वो पूरी तरह से सिर्फ यही कारण से पॉसिबल हो रहा है कि सिरामिक बेयरिंग की technology उस जगह में पहुंच गए कि अब आ, मतलब अगर आप बेयरिंग का लोडिंग सही से कर रहे हैं तो आराम से ड्राई चला सकते हैं, क्योंकि अगर आप ग्रीस रखते हैं वो ग्रीस ही ख़राब हो जाएगा, बाकी चीज़ को छोड़िए ग्रीस की ही बैंड बच जाएगी। तो समझिए हम लोग का वही है, एंड गेम वही है कि एक ऐसा बेयरिंग बनाओ जो पूरी तरह से ड्राई चल सके लोड पे भी। अभी वहाँ नहीं पहुँचे लेकिन कोशिश वही की जा रही है मेटल हार्डनेस पे। और मतलब और इसका दूसरा फ़ायदा भी होता है, बेयरिंग हमेशा लुच-लुच बनाया जाता है। कारण यह है कि बेयरिंग गर्म होता है, जब भी आप उसको स्पिन कर रहे हैं वो गर्म हो रहा है। और या वर्क इन्वायरमेंट, जैसे आपको ये मोटर ही है और बेयरिंग फ्रिक्शन फ्री भी हो, तो मान लीजिए जो मोटर है उससे गर्मी रेडिएट होने लगा, वो जब यूज़ कर रहा है गर्म हो रहा है, वो रेडिएशन की जो गर्मी है जो इंफ्रारेड उससे निकल रहा है वो धीरे धीरे आपका बेयरिंग को गर्म करेगा। गर्म होने से वो टाइट हो जाएगा, सीज अप हो सकता है। तो इसीलिए बेयरिंग में हमेशा थोड़ा सा स्लॉप देना पड़ता है। उस मामले में सिरामिक का और ये फ़ायदा दूसरा आता है कि उसका थर्मल एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन टेम्परेचर के बेसिस पर कम होता है। तो वही समझिए, मेन हम लोग वही कर रहे हैं कि एकदम कम से कम इसमें हूहा लगे, एकदम सूखा पे सूखा बनाए, जैसे अभी वहाँ नहीं पहुँचे। और ज्योमेट्री का केस में यही होता है कि ज्योमेट्री से हम लोग अच्छे बेयरिंग ज़रूर बना सकते हैं, बस साइड इफेक्ट होता है कि उसका दाम बहुत ज़्यादा भाग जाता है। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन बेयरिंग के बारे में। एक सिंपल टॉपिक था, वो शायद आप लोगों को काफ़ी बोरिंग भी लगा हो या काफ़ी कुछ सीखने को मिला हो। तो अगर कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज़ लाइक कर दें, दोस्तों से शेयर कर दें, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, मैं आपसे कहूँगा कि डिसलाइक कर दें। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कॉमेंट लिखें, क्योंकि मैं हर कमेंट के पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।